आधारबुद संरचना और यातायाप के व्यापक विस्तार, विकास और प्रगती शिखर की ओर यात्रा यह है सपना हमारे देश के अगरणी प्रधान मंत्री और एक प्रगती शील नेता माननी श्री नरेंद्र मोदी जी का उनके सबल ने द्रित्व में सम्पून देश के साथ असम और उत्तर पुरवांचल के विकास के लिए हमेशा सक्रिय और तक पर हमारे प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी धौला ख़डिया और बोगी बिल जैसे पुल असम को समर्पित करने के बाद आज हमारे प्रधान मंत्रे श्रीन नरेंद्र मोदीजी के करकमलों से प्रारम होगी दस नई विकास शीन योजनाएं जिनकी कुल लागत 11,600 करोड रुपए अनुमानित की गई है मा कामाख्या के आशिर्वात से धन्य हैं असंभूमी कामाख्या धाम की परिसर के संगरक्षन और संगवर्धन के साथ भक्तों के लिए दर्शन सुगम बनाने के लिए प्रधानमंत्री के डिवाइन योजना के तहत केंद्र सरकार की मदद से एक महत्पाकांक्षी परियोजना प्रारम की गई है मा कामाख्या दिव्यलोग परियोजना के तहट विशाल धांचागत विकास होगा इस परियोजना की कुल लागत 500 कडोड अनुमानित की गई है एक भारत श्रेश्ट भारत की नारे के तहट गौहती में एकता मौन बनाया जाएगा एक कमौन स्थानिय रूप से उत्पादित वस्तूओं, छोटे व्यवसायों, कारिगरों, सड़क किनारे के व्यवसाय और पारंपरिक खादिय व्यवसायों को एक वानेचिक मंच प्रदान करेगा कुल परियोजना लागत 297 करोड है असम ही नहीं, पूरे पुर्वोत्तर के असंखे रोग्यों की आशा और भरोसे का स्थल है रोग्यों की बढ़ती संख्या को ध्यान में रखते हुए इसका नए सिरे से निर्मान करना आवश्चक हो गया है इस परियोजना के माध्यम से 2,225 बेड़ वाला एक टीचिंग अस्पताल, 375 आइसियू बेड़ और 26 ओपरेशन थेयर्टर शामिल होंगे कुल 3,250 करोड की लागत से यह परियोजना पूरी होगी बराग घाटी के जनता की लंबी मांग को पूरा करते हुए अमरत काल में सरकार द्वारा लिया गया और एक फैसला कोरिमकॉंच के रामकृष्ण नगर में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना असम सरकार ने गौहाटी का सबसे पुराना खेल परिसर नहरु स्टेडियम को नया स्वरूप देने के लिए एक नई परियोजना प्रारम की है कुल 832 करोड की अनुमानित लागत से गौहाटी नहरु स्टेडियम का काया कल्प किया जाएगा सौन्ड़ापूर स्टेडियम नाम से बनने वाला स्पोर्स कॉम्पलिक्स में एक फुटबॉल फील्ड, दो प्राकृतिक गैलरी और सभी सुवेधा संपन बहु मंजिला भवन इस परियोजना के तहत बनकर तयार होगा लोकोप्रियो गोपिनाद बॉडलोय हवाई अड़े को जोडने वाली संपर्ग सड़क की संगठन और विकास का फैसला किया गया है पी-म जिवाईन योजना के तहत फिलहाल के टर्मिनल से दो लेन यूक्त सड़क को चाह लेन यूक्त सड़क में तबदील किया जाएगा राज्य सरकार इस परियोजना को अधिक वित्य सहाता से चाह लेन यूक्त कैरियोजवे के रूपे विक्सित करेगी 1000 किलोमेटर सरक उन्नतिकरण की एक अभिलाशी परियोजना तयार की गई है असम रोड नेटवर्क मास्टर प्लान के तहत 43 सड़कों का विकास किया जाएगा हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि इन आठ परियोजनाओं का शीलानियास आज देश के अगरणी नेता मानन्य प्रधानमंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के कर कमलोंद्वारा संपन्न हुआ केंद्र सरकार ने उत्तरी असम में दोलाबाडी से जामुगूरी तक जियाभोरोली पुल को छोड़कर चाल लेन के राष्चर राजमार का निर्मान पूरा कर लिया है कुल परियोजना लागत लगभग 592 करोड है और विस्वनात से गौफपूर तक का चाल लेन राष्चर राजमार का निर्मान पूरा कर लिया है परियोजना की कुल लागत लगभग 1451 करोड है यह परियोजनाए इटानगर कैपिटल कनेक्टिविटी का हिस्सा है यह हमारे लिए गर्व कक्षन है कि पूरी की गई इन दो परियोजनाव का भी उधखाटन हमारे माननिय यश्रस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलो द्वारा